हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज रीजनिंग के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं रीजनिंग का एक बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक मिसिंग नंबर, लुप्त संख्या जिसमें फाइंड आउट करनी होती है। बहुत सारे अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, वो सभी तरीके के क्वेश्चन मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हैं। अगर आप चाहते हैं डेली आपको रीजनिंग की, मैथ की, करंट अफेयर की सारी वीडियोस मिलती रहे, रात को ONLINE TEST की, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। आप यहाँ पे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे टॉपिक स्टडी को फॉलो कर सकते हैं, Pdf ले सकते हैं, हर चीज़ का अपडेट पा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगी और आप वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर करेंगे। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखिए आपको दिख रहा होगा, इसमें आपको ये वाला नंबर फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो साथ ही साथ आप भी ट्राई करके देखिए। पंद्रह क्वेश्चन आज की वीडियो में, पंद्रह में से आप कितने सही कर पाते हैं, क्योंकि एग्जाम बहुत सारे आ रखे हैं। UP POLICE का भी एग्जाम आने वाला है, SSC GD का भी है, RPF SI भी है, आपका कांस्टेबल भी है, तो बहुत सारे एग्जाम हैं आपके। तो आप सारी किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी एग्जाम के लिए वीडियोज़ को देखते रहा करें। तो यहाँ पे जैसे पहला, पहला क्वेश्चन है, इसमें देखिए जो बाहर वाले नंबर हैं, इन बाहर वालों के नंबर का कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन बन के अंदर वाला नंबर होगा। तो बट कॉम्बिनेशन है क्या, आशा करता हूँ कि आपने ट्राई कर लिया होगा। मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जैसे इन दोनों की मल्टीप्लाई की, इन दोनों की मल्टीप्लाई की गई, दोनों को प्लस करके ये वाला नंबर बन रहा है। जैसे पाँच चौक बीस, बीस प्लस, अ, तीन की एक में करेंगे तीन रहेगा तो तीन, तो कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, तो आपका यहाँ पे ट्वेंटी थ्री आ गया। सात छंग बयालीस, बयालीस प्लस चार तिया बारह, बारह कितना हो जाएगा चौवन, तो यहाँ पे फिफ्टी फोर आ गया। ठीक है भाई, अब यहाँ पे क्या है, ग्यारह दूनी बाईस, अब बाईस यहाँ पे हो गया, चालीस यहाँ पे है, तो, अ, बाईस में कितना और प्लस किया जाए कि ये चालीस बन जाए, तो बाईस में अगर मैं अट्ठारह प्लस कर दूँ तो यहाँ पे चालीस हो जाएगा। अब यहाँ पे अट्ठारह कैसे आएगा, यहाँ नीचे किस चीज़ की मल्टीप्लाई की जाए, क्या रख के यहाँ पे मल्टीप्लाई की जाए कि अट्ठारह आ जाए, तो यहाँ पे आपकी दो रख देंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, तो यहाँ पे आपका अट्ठारह आ जाएगा, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि option B is the right answer. समझ गए ना भाई कैसे किया मैंने क्वेश्चन। अगर समझ में नहीं आता है ना कोई भी क्वेश्चन तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में साथ ही साथ बता दिया करें कि सर ये वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आया। क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाते हैं, ट्राई करिए जल्दी से इसको भी। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू भी अच्छा क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे आपको बताना है कि क्या आएगा। तो अगर मैं बात करूँ इस क्वेश्चन की तो बारह अट्ठारह तीस छः से पूरा पूरा विभाजित है, पूरा पूरा डिवाइड हो सकता है। वैसे ही आपका सोलह बत्तीस और चालीस आठ से पूरा कंप्लीटली डिवाइड हो सकता है। और हम यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि वह बड़े से बड़ा नंबर जो इन तीनों को डिवाइड कर सकता है, ठीक है ना, क्योंकि इससे बड़ा तो नंबर नहीं डिवाइड कर सकता ना, बारह, बारह को अगर बारह नहीं, इन चा-, तीनों को कॉमन नंबरों को, ठीक है, बारह को कर देगा तो फिर अट्ठारह को नहीं होगा ना, तो इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे भी एक ऐसा बड़े से बड़ा नंबर बताइए जो इन तीनों को विभाजित कर सकता है, जो इन तीनों को डिवाइड कर सकता है। तो अगर मैं ऑप्शन की बात करूँ तो छः नहीं कर सकता तीनों को, अब नाइन कर सकता है, फिर बारह पंद्रह भी नहीं कर सकता है, तो नाइन आप इन तीनों को डिवाइड कर सकते हैं, तो option B is the right answer. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा नाइन।
ठीक है भाई, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ रहे होंगे। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो प्लीज़ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता दिया करें, और जो भी आप चेंज कराना चाहते हैं ना वीडियो की, सर इस तरीके से वीडियो बने तो मैं उसी तरीके से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि मेरा मोटिव है आपको अच्छे से अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कराना। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री को बताइए और थ्री को ट्राई करिए जल्दी से। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप ट्राई करके देखिए वीडियो को रोक करके। ठीक है, यहाँ पे क्या आना है, अब मैं इसको बहुत ही अच्छे तरीके से बताने वाला हूँ क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है। इस तरीके की सीरीज़ बहुत ही कम पूछी जाती है और अगर पूछ ली जाती है तो आपको छोड़ के आना पड़ सकता है क्वेश्चन को। देखिए अब यहाँ पे नीचे है बड़ा नंबर, ऊपर है छोटा नंबर, तो कुछ ना कुछ इस छोटे नंबर के साथ में कुछ किया गया होगा तभी ये बड़ा नंबर बना होगा। अब किया क्या गया है वो देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे किया गया है सेवन मल्टीप्लाई, ठीक है, और यहाँ पे इससे पहले भी क्या किया गया है seven multiply three minus one, तो तब जाके मल्टीप्लाई की गई है, यानी कि सात या इक्कीस माइनस करेंगे वन तो कितना हो जाएगा बीस, बीस के साथ में करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ चालीस, तो यहाँ पे इसलिए एक सौ चालीस आया है। ठीक है, समझा आप इस चीज़ को, मतलब जो ऊपर नंबर लिखा है ना उसकी मल्टीप्लाई थ्री में की गई है, माइनस वन किया गया है, और जो भी आया है सात या इक्कीस यानी कि बीस आ जाएगा, और ये सात या इक्कीस माइनस वन तो बीस आ जाएगा, बीस की मल्टीप्लाई सात में की गई तो एक सौ चालीस आ गया। अब यहाँ पे बिल्कुल वैसे ही करेंगे नेक्स्ट वाले में, तो नेक्स्ट वाला भी बिल्कुल कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। Twenty one, twenty one multiply यहाँ पे आपका आएगा ट्वेंटी वन इंटू थ्री और माइनस वन, तो ट्वेंटी वन इंटू थ्री कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री, और सिक्सटी थ्री में से माइनस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्सटी टू, तो twenty one into sixty two करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा तेरह सौ बीस। ठीक है भाई, तो ये कैसे आ गए, तो बिल्कुल यही कंडीशन आपको करनी है इसमें। तो fifteen multiply fifteen into three minus one, तो कितना हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस, और पैंतालीस को माइनस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा बयालीस, यानी कि फिफ्टीन इंटू फोर्टी टू, तो कितना हो जाएगा आपका ये छः सौ साठ। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा छः सौ साठ, यानी कि option C is the right answer. समझा आप इसको, क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है भाई, अगर समझ में नहीं आया तो भाई पूछ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाते हैं, फोर को ट्राई करिए अब। क्वेश्चन नंबर फोर भी बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और आप इसको ट्राई करिए मेरे बोलने से एक बार ज़रूर, और बताइए कि यहाँ पे क्या आएगा। ठीक है, इसको मैं थंबनेल पे भी लगाने वाला हूँ, जितने बच्चे भी इसको देख के आएंगे तो देखते हैं कितने बच्चे इसको सही आंसर कर सकते हैं। बहुत अच्छे अच्छे इंटेलिजेंट स्टूडेंट है जो कि कमेंट बॉक्स में हमेशा आंसर करते हैं, तो मैं आशा करता हूँ कि आप इसका भी आंसर कर सकते हैं। <clears throat> फोर में देखिए एक्चुअली चल क्या रहा है, यहाँ पे ये वाला नंबर निकालना है ना। आप ये देखिए कि यहाँ पे एच है, ऊपर भी एच है, यहाँ पे ओ है तो ऊपर भी ओ है, यानी कि कुछ इस तरीके की सीरीज चल रही है इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से ये चल रही है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सी से ई में कितना डिफरेंस है, टू का, तो यहाँ पे प्लस टू चल रहा है, यानी कि सी में प्लस टू क्या ई, ई से एच में कितना डिफरेंस है, थ्री का, तो प्लस थ्री किया तो यहाँ पे एच हो गया। फिर एच को वापस वैसे रख दिया। एच में और के में कितना डिफरेंस है, फिर थ्री का डिफरेंस है, तो आपने फिर प्लस थ्री किया तो यहाँ पे थ्री आ गया। नेक्स्ट में आपने प्लस कितना डिफरेंस है, फोर का, तो यहाँ पे प्लस फोर हो गया। यानी कि मैं बोल सकता हूँ प्लस टू प्लस थ्री और फिर प्लस थ्री, फिर प्लस फोर, नेक्स्ट आपका प्लस फोर ही यहाँ पे ऐसा रखेगा, फिर प्लस फोर ही आएगा। प्लस फोर करेंगे, ओ में प्लस फोर किया आपने तो कितना हो गया, एस आ गया। और इसमें नेक्स्ट आप क्या करेंगे, प्लस फाइव, तो एस में प्लस फाइव करेंगे तो यहाँ पे एक्स आ जाएगा, तो यानी कि आपका एक्स राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा, देखिए एस से एक्स, एस में प्लस फाइव करेंगे तो एक्स आ जाएगा, तो option A is the right answer. समझे आप इस चीज़ को, मैं एक बार जल्दी से एक बार और बता देता हूँ। प्लस टू प्लस थ्री, फिर एच को वैसे रखा, फिर प्लस थ्री किया, ठीक है, plus two plus three, H को वैसे रखा, फिर प्लस थ्री किया, फिर प्लस फोर, फिर ओ को वैसे रखा, फिर प्लस फोर, फिर प्लस फाइव, इस तरीके से चला है। अगर समझ में नहीं आया है तो एक बार वीडियो को दोबारा से देखिए, आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाते हैं। फाइव का राइट आंसर बताइएगा। तो फाइव का राइट आंसर क्या रहेगा भाई, एक बार वीडियो को रोक करके ट्राई करिएगा। फाइव में देखिए एक्चुअली चल क्या रहा है, अब यहाँ पे ए से बी में कितने का डिफरेंस है, केवल वन का, ठीक है। बी और डी के बीच में टू का, डी और जी में कितने का डिफरेंस है, डी और जी में थ्री का। तो यानी कि मैं बोल सकता हूँ प्लस वन चल रहा है, प्लस टू चल रहा है, प्लस थ्री चल रहा है, और नेक्स्ट क्या चलेगा, प्लस फोर। तो जी में प्लस फोर करेंगे तो क्या आ जाएगा भाई, के आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे तो आ गया के, ऊपर वाला तो मुझे मिल गया है। अब नीचे क्या चल रहा है, नीचे चल रहा है डिफरेंस कितने का, वन का है। डिफरेंस कितने का है, डिफरेंस आपका फोर का है। तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पे एक कांस्टेंट सीरीज तो नहीं चल रही है कि यहाँ पे जब वन का डिफरेंस यहाँ फोर का है, तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे तो वन का स्क्वायर प्लस हुआ है, यहाँ पे टू का स्क्वायर प्लस हुआ है, तो नेक्स्ट थ्री का स्क्वायर होगा, तो थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन, तो नाइन है यहाँ पे, इन दोनों का डिफरेंस नाइन है। नेक्स्ट आपका फोर का स्क्वायर प्लस होगा, फोर का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटीन, ठीक है, तो यहाँ पे ट्वेंटी वन में सिक्सटीन प्लस करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, थर्टी सेवन, और यहाँ पे कितना आया था के, तो यहाँ पे के और थर्टी सेवन देख लीजिए, यानी कि option C is the right answer. ठीक है, समझ में आ रहा है ना भाई। वीडियो अगर पसंद आ रही है, क्वेश्चंस का लेवल आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाते हैं, और शेयर आप बहुत कम करते हैं तो शेयर भी कर दिया करें यार, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स को जल्दी से ट्राई करिए। तो सिक्स बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आपको सभी अल्फ़ाबेट्स के नंबर पता है ना कि कौन सा किस नंबर पे आता है, तो आप इस क्वेश्चन को एक सेकंड में कर सकते हो। मतलब एक सेकंड भी इसलिए बोला कि टिक लगाना है ना आपको। तो यहाँ पे देखिए एम थर्टीन नंबर पे आता है, थर्टीन लिखा है, वाई ट्वेंटी फाइव पे आता है, ट्वेंटी फाइव लिख दिया, पी आपका सिक्सटीन पे आता है, सिक्सटीन लिख देंगे। अब ग्यारह पे क्या आता है, ग्यारह पे आता है आपका के, तो यहाँ पे आ जाएगा के, तो यानी कि option A is the right answer. तो बताओ इसमें सेकंड लगनी थी ना, अगर आपको पता है, अगर नहीं पता है तो आप इसमें काफ़ी समय लगा सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं जल्दी से।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही आसान है, ठीक है। और अगर आप इसको वीडियो को रोक करके ट्राई करते हैं तो मैं बोलूँगा कि आप इसे हंड्रेड परसेंट कर लेंगे। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, क्योंकि दिमाग चलेगा तभी वर्क करेगा। अगर आप सोचोगे कि मैं बस देख के ही कर, करता रहूँ सारे क्वेश्चन तो आपको आसान लगते रहेंगे, बट आप खुद से ट्राई नहीं करोगे तो प्रैक्टिस नहीं बन पाएगी। क्वेश्चंस मैं आपको बहुत सारे करा दूंगा, बट आपको खुद को भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या चेक करना पड़ेगा, सबसे पहले इनका डिफरेंस चेक करिए। इन दोनों का डिफरेंस फाइव है, इन दोनों का डिफरेंस भी फाइव है, इन दोनों का डिफरेंस भी फाइव है, तो नेक्स्ट भी डिफरेंस फाइव ही होगा। और डिफरेंस भी कैसे, प्लस में, यानी कि इसमें प्लस फाइव किया गया है, इसमें भी प्लस फाइव किया गया है, इसमें भी प्लस फाइव किया गया, तो इसमें एट्टीन में प्लस फाइव करेंगे तो आपको हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। नेक्स्ट इनका डिफरेंस कितना है भाई, नाइन है, इनका भी डिफरेंस नाइन है, इनका भी डिफरेंस नाइन है, यानी कि यहाँ पे टू से टू में प्लस किया नाइन तो इलेवन, इलेवन में प्लस नाइन किया गया तो ट्वेंटी, ट्वेंटी में नाइन प्लस किया गया तो ट्वेंटी नाइन, और ट्वेंटी नाइन में नाइन प्लस करेंगे तो थर्टी एट, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा थर्टी एट। तो ट्वेंटी थ्री और थर्टी एट आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देख लीजिए ट्वेंटी थ्री और थर्टी एट, यानी कि option C is the right answer. Twenty three और थर्टी एट, समझ गए आप इस क्वेश्चन को, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। एट को ट्राई करिए पहले, सबसे पहले आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और एट को आप वीडियो को रोक करके ट्राई कर लिया होगा मैं आशा करता हूँ। देखिए एट में क्या चल रहा है, बहुत ही सिंपल है ये भी और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर मैं इनको ना अलग-अलग करते हैं, क्योंकि इनकी सीरीज अलग है और ऊपर वाले की सीरीज अलग है। ऊपर इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, ठीक है, इधर आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर में सीरीज मूव कर रही है, ठीक है। अगर मैं लेफ्ट से राइट की बात करूँ तो इनमें डिफरेंस चेक करते हैं सबसे पहले। <clears throat> सॉरी, डिफरेंस है यहाँ पे फाइव, यहाँ पे डिफरेंस सिक्स, यहाँ पे सेवन, यहाँ पे एट, तो नेक्स्ट कितना आएगा नाइन। और डिफरेंस किस तरीके से, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, यहाँ पे प्लस फाइव किया गया, यहाँ पे प्लस सिक्स किया गया, सेवन किया गया, एट किया गया, तो नाइन प्लस करेंगे तो आप कितना हो जाएगा थर्टी नाइन। तो ऊपर वाला तो मेरे को मिल गया है बिल्कुल अच्छे तरीके से, थर्टी नाइन हो जाएगा। आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, देखिए ऊपर का आपको मिला थर्टी नाइन, तो आप ये देख लीजिए थर्टी नाइन किस ऑप्शन में है, तो थर्टी नाइन सिर्फ एक ऑप्शन में है, तो आपका नेक्स्ट यहाँ पे वन फिफ्टी फोर हो जाएगा। बट बाई चांस ऐसा ऑप्शन ना मिले या फिर थर्टी नाइन का दो मिल जाए या सभी में थर्टी नाइन शुरू में हो, तो अब क्या करना है, तो तब भी आप कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों का डिफरेंस चेक करिए, डिफरेंस है आपका ट्वेंटी, इन दोनों का डिफरेंस ट्वेंटी फोर, इन दोनों का डिफरेंस ट्वेंटी एट, इन दोनों का डिफरेंस यहाँ पे अगर देखा जाए तो आपका थर्टी टू। मैंने देखा यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर, और हर बार क्या होता जा रहा है आपका प्लस होता जा रहा है, ठीक है ना। अगर इधर से देखेंगे तो माइनस, इधर से देखें तो प्लस, तो ट्वेंटी फोर, सॉरी, ट्वेंटी प्लस हुआ, ट्वेंटी फोर प्लस हुआ, यानी कि चार चार बढ़ता हुआ चल रहा है, ठीक है। फिर ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी एट पे जाएंगे तो चार प्लस बढ़ा के चलेंगे, फिर यहाँ पे थर्टी टू तो फिर चार प्लस बढ़ाएंगे, तो नेक्स्ट आपका थर्टी सिक्स, यहाँ पे थर्टी सिक्स प्लस होगा, तो वन ट्वेंटी में थर्टी सिक्स प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा वन फिफ्टी सिक्स। तो बिल्कुल सही आपका option B is the right answer. समझे आप इस क्वेश्चन को, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, आशा करता हूँ कि समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन को ट्राई करते हैं।
तो भैया नाइन क्वेश्चन भी बिल्कुल हार्ड नहीं है और अगर आप इसको ट्राई करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप इसको डेफिनेटली कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूँ, अगर बीच में कोई नंबर लिखा है तो वो बाहर वालों का कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन बन के लिखा हो गया होगा। अगर बाहर वालों का कॉम्बिनेशन बना है तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं बनने के, ऐसे साइड बाय साइड भी बन सकता है, ऐसे क्रॉस भी बन सकता है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे कौन सा बना है वो देख लीजिए। यहाँ पे बना है अट्ठाईस दूना दूनी छप्पन, चौदह चौका भी छप्पन होता है, ठीक है। तो अब सात में किसकी मल्टीप्लाई की जाए कि छप्पन बन जाए, तो सात अठी छप्पन होता है, सभी को पता है। तो सात अठी छप्पन, यानी कि यहाँ पे छप्पन कैसे बनेगा, आठ की मल्टीप्लाई करके, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। समझा आप इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन को ट्राई कर लेते हैं। टेन में क्या है, तो जल्दी से ट्राई कर लिया करें एक बार, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर टेन की, तो यहाँ पे आपको ये वाली लूप संख्या बतानी है। तो यहाँ पे क्या चल रहा है, टू की टेन में मल्टीप्लाई की ट्वेंटी और एट की टेन में करेंगे तो एट्टी, तो यहाँ पे आपका एट्टी आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, डी हो जाएगा राइट आंसर। और ये ऑलरेडी सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके एग्जाम में भाई, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें पे आ जाते हैं, चार क्वेश्चन और रह रहे हैं। तो जितने भी सीरियस कैंडिडेट है वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और पूरी वीडियो को देखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। तो ग्यारह भी आपने ट्राई कर लिया होगा भाई वीडियो को रोक करके। इसमें क्या चल रहा है देखिए, अगर मैं यहाँ से चलूँ, चार का स्क्वायर क्या होता है सोलह, पाँच का स्क्वायर क्या होता है पच्चीस, छः का स्क्वायर कितना होता है छत्तीस, सात का स्क्वायर कितना होता है फोर्टी नाइन, ठीक है। तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका फोर्टी नाइन आ जाएगा, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस हैं और अगर आपने ये ट्राई कर लिए ना तो बहुत हेल्प करेंगे आपके एग्जाम में सारे के सारे क्वेश्चंस, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को भी ट्राई करेंगे और इसको भी देखेंगे, बहुत ही अच्छा सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे क्या है, स्किप करके चल रहा है, एक बार क्या हो रहा है, इन, सॉरी डिक्रीज हो रहा है, एक बार इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे एक कॉमन नंबर तो इंक्रीज डिक्रीज नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे ऐसा भी तो हो सकता है ना ये डिक्रीज हो रहा है और ये इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये इस तरीके से भी चल सकता है। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ thirty six sorry twenty five से ट्वेंटी थ्री तक, तो ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी थ्री आपका क्या है, इंक्रीज है, सॉरी डिक्रीज है माइनस टू से, तो ये माइनस टू से आपका डिक्रीज हो रहा है और ये क्या हो रहा है आपका, ये आपका वो चल रहा है, सॉरी ये चल रहा है आपका डिक्रीज और ये चल रहा है इंक्रीज, ठीक है, प्लस थ्री से और प्लस सॉरी माइनस टू से। तो पच्चीस से तेईस में आने में आपका माइनस टू हुआ है, फिर ये प्लस थ्री हो गया है, फिर ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी वन जाने में आपका माइनस टू हुआ है और थर्टी से थर्टी थ्री जाने में आपका प्लस थ्री हो गया है। फिर आपका यहाँ पे होगा ट्वेंटी वन से आपका माइनस टू होगा। तो माइनस टू करेंगे कितना हो जाएगा नाइनटीन, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका नाइनटीन, और नाइनटीन से फिर प्लस थ्री करेंगे, सॉरी यहाँ इससे होगा थर्टी थ्री से आपका प्लस थ्री करेंगे तो आपका थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये सीरीज चल रही है। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर क्या बन जाएगा भाई, यहाँ पे हो जाएगा आपका नाइनटीन, तो nineteen is the right answer. भाई समझ गए ना आप इस क्वेश्चन को भी, एक बार और बता देता हूँ। यहाँ पे चल रहा है देखिए प्लस थ्री, यहाँ पे चल रहा है आपका माइनस टू, ठीक है, फिर आपका प्लस थ्री, यहाँ पे चल रहा है आपका माइनस टू, फिर यहाँ पे चल रहा है आपका माइनस टू और ये हो जाएगा आपका प्लस थ्री। तो थर्टी थ्री से प्लस थ्री करें थर्टी सिक्स आएगा, और यहाँ से आपका ट्वेंटी वन से टू माइनस करेंगे तो नाइनटीन आ जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे nineteen right answer option C हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये आपके आंसर भी हैं, ठीक है, जो कि आपको Pdf में मिल जाएंगे, ये सारे के सारे आंसर्स हैं। तो ये Pdf आपको कहाँ पे मिलेगी, टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे जाइएगा, टॉपिक स्टडी सर्च करिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। डेली आपको करंट अफेयर की वीडियो, रीजनिंग की वीडियो, मैथ की वीडियो, सारी वीडियो के करंट मतलब Pdf वहाँ पे मिलती रहती है। क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन है, जल्दी से ट्राई करिए। तो यहाँ पे भी आपका वैसे ही चल रहा है जैसे ऊपर के क्वेश्चंस करते आ रहे हैं। इन दो का कॉम्बिनेशन बन के ये बन रहा होगा, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन में क्या बन रहा है वो देख लीजिए। कॉम्बिनेशन में है आपका देखिए इन दोनों का स्क्वायर और दोनों को प्लस कर दिया तो ट्वेंटी आ गया। चार चौक सोलह, दो दूनी चार, सोलह और चार बीस, नौ नौ इक्यासी, तीन तिया नौ, तो इक्यासी और नौ को को प्लस करेंगे नाइन्टी। यहाँ पे क्या है, पाँच पंजे पच्चीस और एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही, तो पच्चीस और एक छब्बीस, तो यहाँ पे आपका ट्वेंटी सिक्स राइट आंसर, यानी कि option C is the right answer, ठीक है भाई। तो थर्टीन का आपको राइट आंसर मिल गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आ जाते हैं और फोर्टीन का राइट आंसर देने की कोशिश करिएगा सभी स्टूडेंट्स। फोर्टीन में क्या चल रहा है भाई, देखिए यहाँ पे चल रहा है बाहर वालों की मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करने के बाद में जो भी नंबर आएगा उसको टेन से डिवाइड। कैसे, चार तिया बारह, बारह पंजे साठ और साठ दूनी एक सौ बीस, एक सौ बीस को दस से भाग कर दिया तो बारह यहाँ पे आ गया। वैसे यहाँ पे क्या चल रहा है, छः दूनी बारह, बारह पंजे साठ और साठ की तीन में करेंगे एक सौ अस्सी, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी को दस से भाग करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा अट्ठारह। वैसे यहाँ पे चल रहा है दो दूनी चार, चार पंजे बीस और बीस की नौ में करेंगे तो ये आपका एक सौ अस्सी हो जाएगा, और एक सौ अस्सी को दस से भाग करेंगे तो फिर आपका एट्टीन ही आ जाएगा। तो यहाँ पे एट्टीन राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि option D is the right answer, ठीक है। समझ गए आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आ जाते हैं, लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, और मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी, इंटरेस्ट, इंटरेस्टेड भी लगी होगी, क्वेश्चंस के लेवल भी अच्छे लगे होंगे, और जो मैं आपको समझाने की कोशिश की है वो भी आपको समझ में आया होगा। तो चलिए इसको भी जल्दी से ट्राई करिए और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
तो देखिए यहाँ पे फिफ्टीन का राइट आंसर क्या हो सकता है। अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे seven plus eight plus three यानी कि सेवन प्लस एट और आ, कितना हो जाएगा आपका seven plus eight plus three eighteen, eighteen को टू से डिवाइड किया गया तो नाइन आ गया। यानी कि यहाँ पे इन दोनों को प्लस करने के बाद में एक थ्री भी प्लस किया जाना है और उसको फिर टू से डिवाइड किया जाना है। तो seven plus eight plus three is equal to eighteen और एटीन को टू से डिवाइड किया नाइन, तो यहाँ पे नाइन आ गया। वैसे आपको फोर प्लस फाइव, ठीक है, और प्लस थ्री, तो कितना हो जाएगा आपका फोर प्लस फाइव नाइन और नाइन प्लस थ्री आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व को टू से डिवाइड करेंगे तो सिक्स। तो वैसे ही आपको यहाँ पे करना है वन प्लस टू थ्री और थ्री प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्स और सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पे थ्री, तो यहाँ पे थ्री राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन बी। तो आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है भाई। तो।